तो मेरा नाम राशिद जहीर है और आप देख रहे हैं online news india. Himachal Pradesh में कांग्रेस की सरकार बन गई है, लेकिन अब अडानी जी का बिजनेस वहाँ से सिकुड़ता जा रहा है। आपको पहले में याद होगा, मैंने खबर बताई थी कि अडानी जी ने वहाँ पर सेब की खेती पर अपना वर्चस्व स्थापित कर लिया है और अपने हिसाब से वहाँ पर रेटों की घटाना बढ़ाना करते हैं और वहाँ के सेब की खेती से जुड़े हुए लोग आंदोलन भी कर रहे थे, लेकिन मोनोपोली आ जाती, जैसे किसी ज़माने में याद होगा अंग्रेज़ों का मामला था, या जैसे अभी आप जान सकते हैं कि कुछ कंपनीज की मोनोपोली भारत में है, ऐसे ही वहाँ पर कांग्रेस की सरकार आते के साथ ही क्या यह माना जाए कि अडानी जी वहाँ पर अपने प्लांट को बंद कर रहे हैं। अंबुजा सीमेंट, एसीसी सीमेंट, उसके प्लांट को बंद कर दिया गया है। क्या वो फैसिलिटीज जो मिला करती थी भाजपा प्रदेश के जो शासित प्रदेश हैं उनकी वजह से वो मिलनी कम हो गई है, उम्मीदें कम हैं। क्या अब ऐसा है कि जो हरियाणा के अंदर और तमाम भारत के अंदर अडानी जी की जो संपत्ति है जो 2014 से पहले साठ हज़ार करोड़ रुपए थी, अब 11 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा हो गई हो गई है और दुनिया के दूसरे नंबर के वो मालदार व्यक्ति बन गए हैं, तो क्या उसके अंदर कांग्रेस की सरकार आते के साथ ही ये वाला मामला, इस वाली खबर के साथ आपको ये बताने हाजिर हुआ हूँ। आप देखें कि लिखता है दैनिक भास्कर के हिमाचल में एसीसी अंबुजा सीमेंट पर बड़ा ताला, जड़ा ताला सॉरी, स्थिति तनावपूर्ण, उत्तर भारत में होगी सीमेंट की कमी, बीस हजार परिवार के रोजगार पर संकट। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कौन से रोजगार पर, किसके रोजगार पर फर्क पड़ेगा, किसानों पर कितना पड़ जाएगा। हमें अगर कोई कानून लेकर आना है और वो पूंजीपतियों के पक्ष में है तो हम लेकर आ जाएँगे। मैं आपको साबित करके बताता हूं, हरियाणा के एक शहर में इतनी बड़ी ज़मीन खरीदी और उसे कृषि उसमें जो है तब्दील करा दी, वहाँ वेयर हाउस बनाए अडानी साहब ने, बाद में उसमें हंगामा हुआ। उसी से पहले वो किसान कानून आए थे, आपको याद होगा, उसके बाद आए थे, पहले उन्होंने इंतजाम कर लिया था। तो अखबार लिखता है कि हिमाचल में अडानी ने दो सीमेंट प्लांट अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिए हैं, इससे पूरे प्रदेश में हड़कंप मच गया है। आनन फानन में राज्य के मुख्य सचिव आर डी धीमान ने डीसी सोलन और डीसी बिलासपुर को जल्द विवाद का हल करने के निर्देश दिए। अब विवाद सुलझता नजर नहीं आ रहा है। विवाद क्या है वो भी देख लीजिए, हालांकि महीनों से चल रहा था, लेकिन अब वो फैसला लिया गया कि उन पर ताला जड़ दिया जाए। विवाद वहां लोकल के जो ट्रांसपोर्टर थे उनका था, लेकिन अब कोई भी बहाना हो सकता है। बिलासपुर के बरमाणा में एसीसी और सोलन के दाड़ला हाट घाट में अंबुजा सीमेंट प्लांट कुछ दिन और बंद रहे तो आने वाले दिनों में प्रदेश सहित समूचे उत्तर भारत में सीमेंट का गहरा संकट आ सकता है। कालाबाजारी बढ़ेगी, सीमेंट नहीं मिलने से सभी विकास कार्य ठप हो जाएंगे। वजह क्या है वो देख लीजिए। अडानी समूह ने अडानी समूह ने प्लांट बंद करने के कंपनी एक्ट के तहत नोटिस भी नहीं दिया। फैक्ट्री में जरूर कर्मचारी जरूरी ज़रूर कर्मचारियों के दफ्तर नहीं आने को लेकर नोटिस लगाए गए, मगर सरकार के ध्यान में ये मामला नहीं लाया गया। बता दें, दोनों प्लांट बीती शाम पाँच बजे से, यानी कि कल पाँच बजे से कम बंद हैं। कंपनी ने कर्मचारियों और कामगारों को आगामी आदेशों तक दफ्तर नहीं आने के निर्देश दिए। इससे दोनों जिलों में बीस हज़ार से अधिक परिवारों की रोजी रोटी का संकट गहराया गया है। अब देखें वो असल वजह क्या रही है। ये बताते कंपनी और ट्रांसपोर्टर के बीच लंबे समय से विवाद चल रहा था, लेकिन कंपनी खुली हुई थी। कंपनी सीमेंट ढुलाई की भाड़ा दरें कम करना चाह रही है, जैसा कि सेब पर पैसे बढ़ा दिए गए थे। यहाँ पर कंपनी जो सीमेंट की ढुलाई है, ट्रांसपोर्टेशन है, उसका भाड़ा कम करना चाह रही थी पहले से ही, जबकि ट्रांसपोर्टर किराया बढ़ाने पर अड़े हैं। इस मांग को लेकर समय समय पर दोनों में टकराव पहले भी होता रहा है। उन्होंने कहा दोनों जिलों के डीसी कंपनी, बहरहाल ये झगड़ा बेसिकली कंपनी और ट्रांसपोर्टर्स का है, लेकिन अब हालात बहुत सामान्य नहीं हैं, या सरकार की वजह से कुछ ऐसा मामला बन गया कि अब सांस लेने में, खुलकर सांस लेने में दिक्कत है। क्योंकि सरकार के साथ तो हम नज़र ये आता है कि शाहरुख खान के बेटे के दोस्त पर छः ग्राम चरस पकड़ी गई थी। दर्शकों, आपको मालूम है कि कितना फुटेज खाया था गोदी मीडिया ने। ये तमाम जो वहाँ की अपराध शाखा थी और शाहरुख खान का बेटा, और ये इतना लंबा एपिसोड चला, लगा यूँ कि शाहरुख खान के बेटे के दोस्त के पास जो छः ग्राम चरस पकड़ी गई है, इसका अगर मामला हल हो गया तो पूरे हिंदुस्तान से, पूरे भारत से शायद नशाखोरी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उसी टाइम खबर आती है कि अडानी जी का जो मुंद्रा एयरपोर्ट है गुजरात में, वहाँ एशिया की सबसे बड़ी खेप पकड़ी गई, इक्कीस हजार करोड़ रुपए का नशे का मामला पकड़ा गया। आपने खबर सुनी? हमने सुनाई थी आपको खबर, गोदी मीडिया में इसकी खबर नहीं आई। तो जहाँ सरकारें अपनी होती हैं वहाँ बड़े बड़े काम भी हो जाते हैं, जहाँ सरकारें अपनी नहीं हो पाती हैं वहाँ से अक्सर ताले पड़ जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ताले जो पड़े हैं वो सरकार के बदलने पर पड़े, लेकिन सवाल उठता है कि ऐसा क्या हुआ है कि कांग्रेस आई की सरकार आई है और आपके विवाद इतने बढ़े। विवाद तो इससे ज़्यादा बढ़ा जब था जब सेब के किसानों ने सड़कों पर आकर हंगामा शुरू किया था, तब तो आपने खेती नहीं रोकी थी, तब तो आप पैसे बढ़ाते जा रहे थे। अब क्या हुआ कि सरकार कांग्रेस की वहां आई है और वहां पर जो अंबुजा सीमेंट वगैरह जो प्लांट है इस पर ताले जड़ दिए गए हैं। तो इसका कनेक्शन इस बात से जोड़कर भी इसलिए देखने वाला सवाल बनता है कि कहीं ये वजह तो नहीं है। लेकिन बहरहाल मैं आपको दर्शकों को ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि राहुल गांधी भी इसी सवाल को उठा रहे थे। अभी रघुराम राजन का इंटरव्यू उन्होंने लिया और बैठ करके बात की, तो उन्होंने कहा कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। मतलब इसी का मिलता जुलता सवाल है कि कुछ लोगों के, कुछ पूंजीपतियों के जो है कब्जे में तमाम धन आ रहा है, लेकिन बाकी आम आदमियों की जो आय है, आम आदमियों की जो आमदनी है, वो कम होती जा रही है। बड़े बड़े बिजनेसमैन, अमेज़न के जो डायरेक्टर हैं, मालिक हैं, वो कह रहे हैं अभी पिछले दिनों कि आप अगर फ्रिज, कूलर, एसी इस तरह की चीज़ खरीदने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो रुक जाइए, मंदी आने वाली है। तो मंदी का जिक्र आपके सामने होता है। अभी निर्मला जी लोकसभा में बयान दिया है, आपको बताया कि हालात क्या हैं। हमारा चीन से थोड़ी झड़प हुई है, आपको मालूम है कि जो एक्सपोर्ट का जो डिफरेंस है वो कितना तिहत्तर बिलियन से ज़्यादा है, यानी कि हम वहाँ से मंगाते ज़्यादा ज़्यादा हैं, भेजते कम हैं। हमारा टोटल पूरी दुनिया के अंदर जो एक्सपोर्ट होता है वो कितना ज़्यादा कम हो गया है बनिस्बत आयात के। मंगा हम ज़्यादा रहे, अगर हम मंगाएंगे ज़्यादा भेजेंगे कम तो वो तो घाटा बढ़ेगा। इसके बारे में आपको किसी नेता ने बताया है या आपको गुजरात की जीत में ऐसा मत दिया गया कि आपको लगा कि हमारे भारत में एक ऐसे महामानव का उदय हो चुका है जो हमें चांद तक ले जाएगा? चीन से भी अगर झड़प होती है 9 दिसंबर को तो आपको तीन दिन चार दिन के बाद पता चलती है, क्योंकि गुजरात की जीत का जश्न मना रहे थे हमारे गोदी मीडिया के एंकर्स। दर्शकों, ये छोटी छोटी खबरें नहीं हैं, ये आपसे, मुझसे, आम आदमी से जुड़ी खबरें हैं। बीस हजार परिवारों का अगर पालन पोषण इन कंपनियों के माध्यम से होता तो ऐसी क्या वजह थी कि जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी आपके सारे काम स्मूथली चल रहे थे। अडानी साहब से मैं पूछना चाहता हूं, हालांकि वो क्या देखेंगे इसको तो, लेकिन अब जैसी सरकार बदलती है आप जो है वहां पर ताला जड़ देते हैं। आपका क्या इंटरेस्ट बन गया है एनडीटीवी में कि आप अच्छा खासा सीमेंट बनाते हुए, सेब की खेती करते हुए, दुनिया के पोर्ट्स के काम करते हुए, एयरपोर्ट खरीदते हुए अचानक आपको लगा कि चैनल भी चैनल को खरीद लेना चाहिए? ऐसे कौन सा इंटरेस्ट था? चूंकि वो असल खबरें जो आपसे मुंसलिक हैं वो दबा दी जाएं, उनको छुपा दिया जाए, इस वजह से ये पूंजीवाद का सहारा लिया जाता है। बहरहाल बड़ी खबर दर्शकों के, क्या ये सवाल नहीं बनना चाहिए कि जैसी कांग्रेस की सरकार आई है आपके प्लांट्स में ताले लगने शुरू हो गए? आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम किसी खबर के साथ आता हूं। जय हिंद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।